Hi everyone, good morning, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो शनिवार का दिन है और सुबह का टाइम है, खाना पीना मेरा हो चुका है और अभी आ गई हूँ मैं पूजा करने, तो मंदिर में आई हूँ। तो आज मैं ना आप सबके साथ एक बार फिर से अपनी daily house cleaning routine share करने वाली हूँ। तो सबसे पहले मैंने मंदिर से ही स्टार्ट कर दिया है। तो जिस तरह हम पूरे घर को अपने डेली साफ़ करते हैं ना, किचन को, घर को, बेडरूम को, उसी तरह अपने मंदिर को भी साफ़ रखना बहुत ही ज़रूरी है। और सभी के घर में छोटा या बड़ा एक मंदिर तो होता ही है। तो जिस तरह से रूटीन में सारा कुछ साफ़ होता है ना, उसी तरह से मंदिर को भी डेली साफ़ रखना चाहिए। और इसमें बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ पाँच से सात मिनट लगते हैं। मंदिर थोड़ा सा बड़ा है या रूम है तो थोड़ा सा टाइम लगता है, और किसी किसी का होता है बहुत ही छोटा सा, मतलब किसी रूम में ही मंदिर बना होता है तो उसको करने में कम टाइम लगता है, लेकिन कर देना चाहिए। मंदिर का भी साफ़ सुथरा रहना बहुत ही ज़रूरी है। तो बस जो है नहा तो आजकल मैं सुबह ही लेती हूँ, लेकिन और सब सारे काम जैसे खाना सुबह पहले बनाना होता है तो वो सब बना के उसके बाद आई हूँ पूजा करने में। तो ये कोई मेरा फिक्स रूटीन नहीं होता है कि मतलब सबसे पहले नहा के पूजा कर लूँ उसके बाद घर की साफ़ सफाई करूँ। किसी दिन पहले नहा लिया तो सबसे पहले पूजा वगैरह कर लिया, किसी दिन जो है साफ़ सफाई करने के बाद नहाती धोती हूँ उसके बाद पूजा करती हूँ। तो जैसा जिस दिन टाइम रहता है उस हिसाब से करती हूँ। तो यहाँ पे झाड़ू लगा ले रही हूँ और झाड़ू पोछा सब मैंने मंदिर के लिए अलग से रखा हुआ है। जो डेली घर में और जगह इस्तेमाल होता है वो चीज़ें मैं मंदिर के लिए नहीं इस्तेमाल करती हूँ, सब कुछ अलग से रखा हुआ है और मंदिर में ही ये सारी चीज़ें एक तरफ रख देती हूँ और जो है इसी से मंदिर की सफाई होती है। तो बस सब कुछ मैंने साफ़ कर लिया है। उस तो साफ़ सफाई होने के बाद अभी जो है पूजा कर ले रही हूँ और पूजा करने में भी मुझे बीस से पच्चीस मिनट लग जाता है। तो अभी देखिए मंदिर कैसा लग रहा है, कितना खूबसूरत लग रहा है ना। थोड़ी सी सफाई करने के बाद और पूजा करने के बाद ना एक अलग ही वाइब्स आ जाती है। और पूरे घर में इतना काम करने के बाद ना, पूजा करने के बाद पूरे घर में एक अलग ही पॉजिटिविटी आ जाती है। तो बस पूजा वगैरह करने के बाद मैंने चाय वगैरह पी, नाश्ता किया और अभी लग गई हूँ जो है साफ़ सफाई में। तो सबसे पहले किचन से ही स्टार्ट कर रही हूँ। तो जैसे होता है ना, बीच में अगर टाइम मिल जाता है तो रूम वगैरह की भी थोड़ी बहुत क्लीनिंग कर लेती हूँ, लेकिन अभी जो है नया रूटीन स्टार्ट कर दिया है, पूजा नहाना ये सब काम भी सोचती हूँ सुबह ही ख़त्म हो जाए, तो अब जो है उतना टाइम नहीं मिलता।
तो रूम वगैरह सारे ऐसे ही रहते हैं। तो पहले किचन को क्लीन कर ले रही हूँ, उसके बाद रूम वगैरह क्लीन करूँगी। तो यहाँ पे एक लिक्विड ले लिया है मैंने, पहले सूखे कपड़े से सारा जो है आटा वगैरह जो भी गिरा रहता है ना, सबको अच्छे से सूखे कपड़े से साफ़ कर लिया। और अभी ये क्लीनिंग लिक्विड लेके टॉवेल को भिगा लिया है और पूरे गैस पे, प्लेटफॉर्म पे, टाइल्स वगैरह पे सारा जो है यही क्लीनिंग लिक्विड जो है स्प्रे बॉटल में भरा है, तो स्प्रे करके इसी से साफ़ कर दूँगी। हफ्ते में दो या तीन दिन साबुन से साफ़ करती हूँ, बाकी जो है इसी लिक्विड से साफ़ करती हूँ। इस लिक्विड का ये फ़ायदा होता है कि सफाई भी अच्छे से हो जाती है और टाइम भी कम लगता है। साबुन से साफ़ करने में थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है। तो बस इससे लिक्विड से साफ़ करने के बाद उसी टॉवेल को अच्छे से पानी में धो लिया है और अब उससे जो है फिर से जो है पूरा पोंछ दूँगी गैस स्टोव और ये प्लेटफॉर्म वगैरह सारा कुछ, जितना मतलब लिक्विड से पोंछा है उसको दोबारा जो है इस कपड़े से तो बिल्कुल ये साफ़ हो जाएगा। अभी ये सूखे कपड़े से गैस स्टोव को साफ़ करके पोंछ के जो है ये लगा दे रही हूँ। तो सूखे कपड़े से पोंछने के बाद ना जो भी पानी के धब्बे वगैरह रहते हैं सब एकदम क्लीन हो जाते हैं, बिल्कुल चमक जाता है। और आप देख रहे हैं गैस स्टोव बिल्कुल चमक गया है। तो बहुत ही पुराना गैस स्टोव है, लेकिन इसी तरह से मैं सफाई डेली करती हूँ ना तो गैस स्टोव बिल्कुल साफ़ सुथरा रहता है। कोई भी दाग वगैरह भी है ना तो इससे जो है आसानी से साफ़ हो जाता है। अभी यहाँ पे जो तेल के डब्बे वगैरह हैं और अदरक एक बास्केट में मैंने रखा है, तो ऊपर से ट्रे से ढका हुआ है कि उसमें कुछ जैसे कीड़े वगैरह ना जाएं। डब्बे में रखती हूँ ना तो फंगस लग जाता है, इस वजह से बास्केट में रखा है। तो सबको पोंछ के इसी कपड़े से रख दिया है। इधर जो रैक लगाया हुआ है इसको भी डेली के डेली साफ़ कर लेती हूँ, क्योंकि ये गैस के ऊपर ही है ना तो जल्दी मतलब गंदा, अभी तो नया ही इसको लगाया है, इसको लगाए बहुत ज़्यादा दिन नहीं हुआ, लेकिन गैस के बिल्कुल ऊपर है ना तो यहाँ तो गंदगी बहुत जल्दी जम जाती है। टाइल्सें भी बहुत जल्दी जो है यहाँ की गंदी हो जाती हैं, तो टाइल्स को भी मैं हमेशा ही पोंछती रहती हूँ। तो रैक को भी हमेशा पोंछ देती हूँ कि इसको धोने वगैरह की ज़रूरत ना पड़े, ये साफ़ रहे। तो उधर की सफाई करने के बाद इधर प्लेटफॉर्म पे भी यही लिक्विड डाल दिया। तो इस लिक्विड में ना डिटॉल, विम जेल और ये खाने वाला सोडा, ये सारा कुछ मैंने मिलाया है। तो ये सफाई भी अच्छा करता है और हाइजीन के लिए भी अच्छा है, मतलब जो भी जर्म्स, कीटाणु वगैरह कुछ भी है ना, मक्खी मच्छर कुछ भी नहीं आते हैं। और गर्मियों के लिए तो यह बेस्ट है। मतलब ठंड में क्या होता है ना, एक आध दिन हम जो है ऐसे ही टॉवेल भिगा के सिर्फ पोंछ दिया तो किचन साफ़ हो गया, लेकिन गर्मियों में ना थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान देना होता है।
हाइजीन का भी ध्यान रखना होता है, मक्खी मच्छर इन सबसे बचाना होता है अपने किचन को, तो ये लिक्विड बहुत ही अच्छा है। तो इधर ये मिक्सर ग्राइंडर और ये मसाले के डब्बे वगैरह जो भी है ना, सबको मैंने इसी कपड़े से पोंछ लिया है और इसी तरह से डेली जो है पोंछती रहती हूँ। हफ्ते में एक दिन जो है पूरा जो है वीकली जब क्लीनिंग करती हूँ किचन की तो फिर अच्छे से सफाई होती है। तो बस उधर का सब कुछ साफ़ करने के बाद अभी आ गई है इधर बर्तन की बारी। तो सारे बर्तन वगैरह धो ले रही हूँ। तो पूरा बर्तन जो है मैं नहीं धोती हूँ और सारे बड़े-बड़े बर्तन जो हैं वो सब मंजू आंटी धोती हैं। बाकी के कप, ग्लास, छन्नी और ये जो क्रॉकरी वाले होते हैं या प्लास्टिक वाले जो भी होते हैं, ये सब छोटे-छोटे बर्तन मैं खुद से धो लेती हूँ। ये सब मैं बाहर नहीं निकालती हूँ। कप वगैरह का होता है ना कि हम खुद से ही धो लें तो सही है, नहीं तो टूट भी जाता है। टिफ़िन वगैरह है तो ये सब हम जितने अच्छे से धोते हैं, जितने सफाई से करते हैं ना, उतना कोई और नहीं करेगा। तो उसमें स्मेल वगैरह, टिफ़िन वगैरह का क्या होता है ना कि स्मेल भी आने लगती है बहुत जल्दी अगर सफाई अच्छे से ना की जाए। तो ये सब मैं अपने हाथ से ही करती हूँ। मिक्सर का जो बाउल वगैरह हो गया, ये सब मैं अपने हाथ से धोती हूँ। तो पूरे बर्तनों को धोने के बाद अभी यहाँ पे ये जो टैप का टोटी था ना, उसको मैंने विनेगर में भिगा के रात भर के लिए छोड़ा हुआ था। तो इस पे भी पानी का दाग लग जाता है ना, जो जाली वगैरह होते हैं, तो पानी जो है अच्छे से फ्लो में नहीं आता है। तो मैंने रात को विनेगर और वही सोडा डाल के कप में डाला हुआ था, तो अभी इसे अच्छे से साफ़ कर दिया है। जब इसको पानी में डाला था ना तो एक जाली वाला मैंने वो प्लास्टिक का जो अभी आपने देखा वो लगाया था, लेकिन उससे ना मुझे सही नहीं रहता है, तो इसी ये वाली टोटी मेरे लिए सही पड़ती है। तो बस उसके बाद किचन सिंक को साफ़ कर दिया। तो ये भी मतलब दिन में दो बार साफ़ होता है, एक बार सुबह के टाइम और एक बार जो है रात के टाइम, क्योंकि बर्तन मैं दो बार ही धोती हूँ, एक बार अभी खाना बनाने के बाद सुबह का और फिर शाम को मतलब रात को जो है खाना बनाने के बाद धोती हूँ। तो उसी टाइम जो है किचन सिंक को भी, चाहे बर्तन कम हो, दो चार ही हों, लेकिन किचन सिंक को भी साफ़ कर देती हूँ। तो सारा कुछ साफ़ करने के बाद अभी यहाँ पे ये नीचे की अलमारियाँ जो है ना उसको भी मैंने साफ़ कर दिया। तो नीचे वाली थोड़ी सी ज़्यादा गंदी होती हैं, ऊपर का मैं हफ्ते दस दिन पे जैसे करती हूँ, लेकिन नीचे का ना थोड़ा सा जल्दी जल्दी करती हूँ। डेली तो थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, लेकिन हर एक दो दिन पे दो आ, मतलब करती रहती हूँ अल्टरनेट करके। नीचे का कभी ऐसे ही कपड़ा मार दिया या फिर कॉलिन से। तो फ्रिज वगैरह सब कुछ साफ़ कर लिया है और अभी देखिए किचन बिल्कुल साफ़ हो गया है। तो इस तरह से मैं डेली अपने किचन को जो है साफ़ करती हूँ। ये डेली रूटीन का है, सुबह के टाइम भी और शाम के टाइम भी इसी तरह से मैं अपने किचन को साफ़ करती हूँ। नीचे अभी झाड़ू पोछा लगाना बाकी है, तो वो जो है पूरे घर में साथ में ही करती हूँ। तो अभी आ गई हूँ रूम में, तो यहाँ पे बेड वगैरह सब कुछ सही कर दे रही हूँ।
तो किसी दिन अगर बीच में टाइम मिल जाता है तो सही कर लेती हूँ बेडशीट। होता है ना कि बेड सही रहता है रूम में, अगर बेडशीट हम अच्छे से सहेज दें, समेट दें तो आधा जो है घर साफ़ सुथरा लगने लगता है। अगर हम झाड़ू पोछा ना भी करें ना और चीज़ें समेटी हुई हों तो घर साफ़ सुथरा दिखता है। लेकिन वही है, सुबह थोड़ा सा टाइम नहीं रहता है तो नहीं हो पाता है। और जिस दिन अगर टाइम मिला पाँच दस मिनट का फ्री रहती हूँ तो कर भी देती हूँ। अभी यहाँ पे इस रूम में आ गई हूँ तो यहाँ पे तन्मय ने आज क्लीनिंग कर दी है पहले ही, मतलब उसने अपना कंबल वगैरह मोड़ दिया और ये स्टडी टेबल उसने खुद से साफ़ कर लिया है। तो घर रहता है तो वो भी कर देता है, मैंने कहा तो नहीं था, किसी किसी दिन मैं बोल भी देती हूँ कि थोड़ा अपना रूम साफ़ कर दो। तो ऐसा नहीं है कि पूरी जिम्मेदारी बिल्कुल मेरे ही ऊपर है और मैं ही करूँगी तो करूँगी। कुछ चीज़ें जो ये लोग कर सकते हैं वो ये लोग भी कर देते हैं। झाड़ू पोछा ये सब तो मेरे ज़िम्मे ही है, झाड़ू मैं ही लगाऊंगी, पोछा मैं ही करूँगी। लेकिन हाँ, अपने रूम में कंबल समेटना और जहाँ मतलब तन्मय पढ़ाई कर रहा है उसको समेटना, बुक कॉपी अपना रखना, ये काम तो मतलब बच्चों को कहना भी चाहिए कि ये सब काम करने की आदत उन्हें होनी चाहिए। और जब हम ये मतलब सोच के छोड़ देते हैं ना कि नहीं सारा कुछ हम ही करेंगे ना, तो फिर बच्चों को अपना काम खुद से करने की आदत भी नहीं होती है। तो जब अगर स्कूल चल रहा है तब तो टाइम नहीं मिलता है, लेकिन छुट्टी है, अगर नहीं स्कूल जा रहे हैं तो ये सब काम करने में कोई दिक्कत नहीं है। तो बस पूरा रूम वगैरह समेटने के बाद जो उसने समेटा था और बाकी जो बाकी वगैरह था ना तो वो सब मैंने देख लिया। उसके बाद सारे रूम में झाड़ू लगा दिया है, किचन से लेके रूम में, और अभी यहाँ पे बरामदे में भी लगा दे रही हूँ। और देखिए कितना ज़्यादा धूल वगैरह निकला है। तो आज ना खेत से चना भी आया था तो वो भी इसी बरामदे में ही रखा हुआ था ना, तो इस वजह से थोड़ी सी गंदगी ज़्यादा हो गई। वैसे गर्मियों में ना धूल बहुत ज़्यादा निकलते ही हैं। और देख ही रहे हैं आप लोग, पूरा दोनों तरफ से खुला हुआ है और आगे जाली है, तो इस वजह से ना थोड़ी सी गंदगी ज़्यादा हो जाती है। मतलब अभी गर्मी में धूल आने के लिए पूरा उनको जगह मिल जाता है। अभी यहाँ पे सीढ़ियों पे झाड़ू लगा ले रही हूँ, तो डेली का नहीं होता है, जैसे एक दिन ऊपर लगाती हूँ, एक दिन नीचे लगाती हूँ। तो मेरा सफाई करने का रूटीन यही है ना कि मैं एक एक दिन जैसे एक एक चीज़ों को पकड़ लेती हूँ कि आज ये करना है, आज वो करना है। क्योंकि अगर डेली मैं पूरे घर की क्लीनिंग करूँगी ना तो मुझे दो से तीन घंटे लग जाएंगे, और इतना टाइम तीन तीन घंटे जो है सिर्फ सफाई के लिए हम नहीं दे सकते हैं, और भी काम घर में होते हैं जो है। तो सबको देखते हुए सफाई करना है और अपने घर की चीज़ों को, घर को साफ़ भी रखना है। तो मुझे तो ये सही लगता है कि मतलब एक एक दिन जैसे जो चीज़ें ज़रूरी हैं उनको डेली किया जाए, बाकी एक एक दिन जैसे आज ये कर दिया, कल वो कर दिया, तो इस तरह से भी चीज़ें साफ़ रहती हैं। ये टेबल वगैरह ये तो डेली रूटीन में है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गंदा भी होता है, मैसी भी होता है, तो इसको मैं रूटीन में डेली ही साफ़ करती हूँ। एक आध दिन कहीं जाना हुआ या फिर बहुत ज़्यादा काम है, टाइम नहीं है, तभी छूटता है, नहीं तो बाकी इस रे का टेबल और उस वाले रूम का टेबल, ये और ड्रेसिंग, ये सब ना डेली के डेली ही साफ़ होते हैं। तो वही है कि जो ज़रूरी हैं, जो सामने दिखते हैं, उनको तो डेली करना ज़रूरी है। ये स्टडी टेबल तन्मय ने साफ़ कर दिया है। तो बाकी जो ज़रूरी नहीं है या जो चीज़ हम एक आध दिन छोड़ सकते हैं, छोड़ के कर सकते हैं, तो उनको ऐसे ही करना चाहिए। इससे क्या होता है कि थकान भी नहीं होती, चीज़ें साफ़ भी रहती हैं और बाकी के काम भी हम अच्छे से मैनेज कर लेते हैं। तो सफाई का ये मतलब नहीं है कि पूरे दिन जो है सिर्फ सफाई में ही लगे रहें, जो है बिल्कुल थक जाएं। मेरा तो यही मानना है सफाई एक रूटीन रहना चाहिए डेली का जो है कि हमको ऐसे ऐसे करना है। तो सबका करने का अलग-अलग तरीका होता है। मैं इसी तरीके से सफाई करती हूँ अपने घर की। तो बस पूरा झाड़ू और डस्टिंग पूरे घर में करने के बाद जो है अभी पोछा लगा ले रही हूँ। तो डस्टिंग भी जैसे डेली मैं कपड़े से ही कर देती हूँ, हफ्ते में जैसे एक दिन दो दिन कॉलिन का भी यूज कर लेती हूँ। डेली कॉलिन से सारा कुछ नहीं पोंछती हूँ, कपड़े से भी साफ़ हो जाता है। ऐसा कुछ नहीं है कि कपड़े से बिल्कुल साफ़ नहीं होता है। अगर हफ्ते में तीन दिन हम कॉलिन से साफ़ करते हैं और तीन दिन जो है कपड़े से ना, तो भी चीज़ें साफ़ रहती हैं। तो पोछा वगैरह लगाने के बाद अभी यहाँ पे जो है ये बेसिन भी साफ़ कर ले रही हूँ। तो ये ना मैं नहाने से पहले ही करती हूँ, जैसे सुबह के टाइम, या फिर ये भी कर देते हैं या तन्मय भी कर देता है, तीनों जन में से कोई भी करता है, ज़्यादातर मेरे जिम्मे ही रहता है ये। तो जब भी नहाने जाती हूँ ना तब मैं इसको कर देती हूँ। तो आज अभी ना मुझे फिर से दोबारा नहाना है क्योंकि गर्मी बढ़ गई है और ये मैंने छोड़ा हुआ था क्योंकि अभी मतलब पूरा cleaning routine आप सबके साथ शेयर करना था ना, इस वजह से, नहीं तो मैं सुबह ही जैसे जब भी नहाने गई तो नहाने से पहले जो है इसको साफ़ कर दिया। तो अभी हार्पिक से साफ़ किया है। डेली बाकी जो है इससे हैंड वाश से भी साफ़ कर देती हूँ, या किसी किसी दिन स्क्रबर ऐसे ही हाथ लगा दिया, स्क्रबर रगड़ दिया तो भी साफ़ हो जाता है। तो सब कुछ जो है ना टाइम के ऊपर डिपेंड करता है, ज़्यादा टाइम है तो थोड़ा सा अच्छे से कर दिया, नहीं टाइम है तो, लेकिन डेली रूटीन में होता है ना तो सही रहता है कि फिर रोज़ जो है ज़्यादा समय नहीं देना होता है, थोड़े समय में भी ये साफ़ हो जाते हैं। तो बेसिन साफ़ करने के बाद अभी यहाँ पे गैलरी में भी पानी से अच्छे से डाल के झाड़ू से रगड़ लिया है, तो सब कुछ साफ़ हो गया है। तो अभी पूरे घर की क्लीनिंग हो चुकी है देखिए, और क्लीनिंग होने के बाद कुछ इस तरह से रहता है घर मेरा। भले ही एक दो घंटे के बाद फिर जो है घर की हालत इस तरह से नहीं दिखती है, सब कुछ मैसी हो जाता है, किचन से लेके पूरा रूम तक जो है।
आ, लेकिन सफाई करने के बाद अच्छा लगता है जो है, और कुछ देर के लिए ना बहुत ही सुकून मिलता है। और अभी गर्मियों में क्या होता है ना, साफ़ सफाई करने के बाद हम फ़ैन वगैरह चालू कर देते हैं ना, तो मतलब ठंडक सी महसूस होती है। तो अभी घर में कोई है भी नहीं तो थोड़ा सा ज़्यादा ही अभी अच्छा रहेगा और साफ़ रहेगा। फिर जब लोग आएंगे तो धीरे धीरे जो है मैसी होना स्टार्ट हो जाएगा। तो खैर कोई नहीं, डेली रूटीन की ये आदत है और डेली रूटीन में ये सब होता है। तो बस वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का ये मेरा cleaning routine आप सबको कैसा लगा, daily cleaning routine, daily house cleaning routine, comment करके ज़रूर बताइएगा। और अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.